Good morning friends, I am H S Radhana. Welcome to my YouTube channel Sangyan pratiyogi sansthan. So friends, आज हम बात करेंगे तीस व इकतीस अगस्त के करंट अफेयर्स की। Sangyan pratiyogi sansthan के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, current affairs by H S sir. Friends, Delhi police के नोट्स आपको 11 सितंबर से मिलेंगे और कोई भी स्टूडेंट नोट्स लेना न भूलें। 300 पेज की बुकलेट है, 85 प्लस स्कोर की गारंटी है। नोट्स में बिल्कुल लेटेस्ट आपको सभी आंकड़े मिलेंगे, सभी प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे और 5 इयर्स जो दिल्ली पुलिस में आए हुए क्वेश्चंस हैं वो सब मिलेंगे। और दिल्ली के जीएस के संबंधित भी कम से कम आपको 15 पेज उसमें इंक्लूड किए जाएंगे दिल्ली की जीएस। तो जीएस, करंट, कंप्यूटर, मैथ्स और रीजनिंग ये सभी आपको उपलब्ध होंगे उसमें। और 300 पेज की बुकलेट है। कांटेक्ट आप मुझसे कर सकते हो six three seven six two zero four one six three पर। व्हाट्सअप नंबर है nine six six zero one five zero one nine zero. First question की तरफ चलते हैं। हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ने मानसिक स्वास्थ्य एवं पुनर्वास के लिए किरण हेल्पलाइन सेवा शुरू की है। केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री का क्या नाम है? तो फ्रेंड्स आपको बताना है, केंद्रीय जो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं उनका नाम बताना है। तो दोस्तों इनका नाम है थावरचंद गहलोत। आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, थावरचंद गहलोत हमारे क्या हैं, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री और राज्यसभा में राज्यसभा के नेता भी हैं। लोकसभा के नेता तो पीएम होते हैं दोस्तों, और राज्यसभा के नेता कौन है? थावरचंद गहलोत। ये भी आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर, तो देखिए ये क्या काम आएगा ये सेवा, हेल्पलाइन सेवा। तो जो मानसिक रूप से जो डिस्टर्ब रहते हैं, मानसिक विकार से पीड़ित होते हैं, जैसे सुसाइड कर लेते हैं, इस कारण से ऐसी थॉट्स पैदा हो जाती हैं जिस कारण क्या कर लेते हैं लोग, सुसाइड कर लेते हैं। तो इनको क्या काफ़ी हेल्प मिलेगी यहाँ से, ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। बाकी हम थोड़ा डिटेल से देख लेते हैं। तो देखिए मानसिक स्वास्थ्य हेतु हेल्पलाइन नंबर, तो देखिए केंद्र सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य एवं पुनर्वास के लिए किरण हेल्पलाइन सेवा शुरू की है। देश भर के जिन लोगों का मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं की तलाश है, किरण हेल्पलाइन के माध्यम से इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। तो जो भी मतलब, अ, मानसिक रूप से पीड़ित है, मानसिक विकार से पीड़ित है, जो लोग, अ, यहाँ से इस सेवा का फ़ायदा उठा सकते हैं।
आगे हम बात करते हैं तो देखिए हेल्पलाइन जो नंबर है वो क्या है, one eight double zero five double nine double zero one nine. तो इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, मानसिक जो रोगी हैं उनका उपचार, मनोवैज्ञानिक समर्थन, तनाव प्रबंधन, मानसिक स्वास्थ्य की बेहतरी, विचलित व्यवहार के रोकथाम और मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में संकट प्रबंधन को उपलब्ध कराना। जो मानसिक विकार से पीड़ित हैं, जो ए, क्या है उनका उपचार किया जाएगा। जिनको टेंशन, हाइपर टेंशन है, उनका भी काफ़ी हद तक मनोवैज्ञानिक तरीके से हेल्प किया जाएगा। आगे हम बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर देखिए तनाव, चिंता, depression, panic attack, adjustment disorder, post traumatic stress disorder, substance abuse, suicide thoughts, महामारी के चलते पैदा हुए मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी आपातकालीन सेवाएँ उपलब्ध कराना है। तो कोई भी लोग व्यक्ति है जो डिप्रेशन से पीड़ित है, पैनिक अटैक है, उसको एडजस्टमेंट डिसऑर्डर हो चुका है, जो सामंजस्यता बैठाते हैं वो विचलित हो चुका है, ऐसे लोगों को क्या किया जाएगा, यहाँ पर बहुत बेहतरीन तरीके से उनको समझाया जाएगा। उनको यदि मेडिसिन की आवश्यकता होगी तो मेडिसिन दिया जाएगा। तो ये आपको पता होना चाहिए। Question number two, question number two, Oxford University एवं एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? तो दोस्तों एक तो यूके की है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन है वो डेवलप की गई है, उसका नाम क्या है? तो दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कोविशील्ड, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। Next question number third, Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स आपको पता ही है काजीरंगा नेशनल पार्क बहुत चर्चा में रहता है, ये पूछ भी लिया जाएगा। तो ये किसमें है? असम में स्थित है और एक सींग वाले जो राइनोर होते हैं उनके लिए फेमस है, एक सींग वाले गैंडों के लिए। बाकी बात करते हैं तो गैंडों के लिए तो फेमस एक सींग वाले गैंडों के लिए यह है, और गैंडों के लिए फेमस है दार्जिलिंग नेशनल पार्क है पश्चिम बंगाल का, ठीक है, वो आपको ध्यान रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए। असम की हम बात करते हैं तो सीएम एस एस सोनोवाल, राज्यपाल जगदीश मुखी, राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा मानस ये हैं, नृत्य बिहू और प्रसिद्ध मेला लगता है वहाँ पर अंबुबाची का मेला, ये आपको ध्यान रखना होगा। Next question number four, question number four की हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य महिलाओं को ऋण देने में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत पहले स्थान पर है?
जो पीएम मुद्रा योजना है, जिसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों 2016 में, उसमें पहले स्थान पर कौन सा राज्य है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो पहले स्थान पर है तमिलनाडु। आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों। तो देखिए, तमिलनाडु प्रधानमंत्री, तमिलनाडु है जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में सबसे ऊपर रहा है। इसके बाद पश्चिम बंगाल दूसरे नंबर पर और कर्नाटक तीसरे नंबर पर रहा है। वित्त मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत किए आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? 2016 में। उसके बाद से महिला उधारकर्ताओं के लिए लगभग 4.78 लाख करोड़ रुपए के लगभग 15 करोड़ ऋण वितरित किए गए थे। वर्ष 2015-16 में गैर कॉरपोरेट छोटे सूक्ष्म एवं मध्यम उद्योगों को ऋण प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत की गई थी। एक्चुअल में 2015-16 में इसकी शुरुआत हो गई थी, ये पूछी जा सकती है आपसे। और टॉप पर कौन रहा है ऋण देने में महिलाओं को? इसमें रहा है तमिलनाडु। बात करते हैं तमिलनाडु की। तमिलनाडु के सीएम कौन है दोस्तों? तमिलनाडु के सीएम है बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है, सॉरी, वहाँ के गवर्नर हैं बन, बनवारी लाल पुरोहित और सीएम कौन है? ई के पलानी स्वामी। कैपिटल चेन्नई है, ये आप जानते ही हो। यहाँ का प्रसिद्ध जो त्यौहार है वो पोंगल है। पोंगल चार दिन चलता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, केंद्र सरकार ने जीएसटी में बड़ी राहत देते हुए कितने लाख रुपए सालाना तक के टर्नओवर वाले कारोबार को इसके दायरे से बाहर रखने का फैसला लिया है। दोस्तों, इससे पहले क्या 20 लाख जिस भी कंपनी, जिस भी उद्योग का टर्नओवर रहे साल भर का, वो जीएसटी फ्री थे। लेकिन अब इस सीमा को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? 40 लाख। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाएगा केंद्र सरकार ने भाई कितने सालाना टर्नओवर तक को जीएसटी फ्री रखा है, तो 40 लाख रुपए सालाना टर्नओवर है, उनको जीएसटी फ्री रखा है। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बात करते हैं इसके बारे में, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। तो देखिए 40 लाख रुपए है, वो आप बता चुका हूँ मैं। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी कब लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 को। मैं बड़ी राहत देते हुए केंद्र सरकार ने 40 लाख रुपए सालाना तक के टर्नओवर वाले कारोबार को इसके दायरे से बाहर रखने का फैसला लिया है। इससे पहले जीएसटी से छूट की लिमिट 40 लाख रुपए सालाना टर्नओवर की थी। इसके अलावा 1.5 करोड़ रुपए तक सालाना टर्नओवर वाली कंपनियों कंपोजिशन स्कीम का फ़ायदा ले सकती हैं और उन्हें एक परसेंट टैक्स ही अदा करना पड़ेगा। एक कंपोजिशन स्कीम है, उसके तहत डेढ़ करोड़ तक की जो टर्नओवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। भारतीय जूडो खिलाड़ी, क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय जूडो खिलाड़ी दीपांशु बाल्यान को नाडा के डोपिंग रोधी अनुशासन पैनल एडीडीपी ने प्रतिबंधित पदार्थ फ्यूरोसेमाइड के सेवन के कारण कितने महीने के लिए निलंबित किया है? दोस्तों देखिए, एक तो नाडा होता है, नाडा क्या है? नाडा है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। तो नाडा ने क्या किया है दोस्तों, भारतीय जूडो खिलाड़ी हैं दीपांशु बाल्यान, उन्होंने क्या किया था, प्रतिबंधित पदार्थ है फ्यूरोसेमाइड, उसका सेवन किया और इस कारण से उनको क्या 22 माह के लिए क्या किया गया है, निलंबित किया है 22 माह के लिए। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। एक होती है वर्ल्ड स्तर पर WADA, world anti doping agency, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। थोड़ा सा हम डिटेल से देखते हैं इसके बारे में। भारतीय जूडो खिलाड़ी दीपांशु बाल्यान को राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी नाडा के डोपिंग रोधी अनुशासन पैनल ने प्रतिबंधित पदार्थ फ्यूरोसेमाइड के सेवन कारण बाईस महीने के लिए निलंबित किया है। फ्यूरोसेमाइड डोरू डोरेटिक दवा है। पिछले साल जूनियर एशियाई जूडो चैंपियनशिप की राष्ट्रीय टीम के चयन के लिए जून में भोपाल में ट्रायल के दौरान बाल्यान का नमूना लिया गया था। और दोस्तों वो क्या पॉजिटिव आए थे बाल्यान, और उन्होंने 90 किलोग्राम वर्ग में ट्रायल जीता था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, केंद्र सरकार खाद्य सामग्रियों में ट्रांस फैट पाँच परसेंट से घटाकर निम्न में से कितने प्रतिशत करने की तैयारी कर रही है? तो दोस्तों जो खाद्य सामग्री होती हैं उनकी बात कर रहे हैं, तो खाद्य सामग्री में आपने देखा होगा फसाई का टैग होता है, फसाई, यानी इसका फुल फॉर्म होता है food safety standard authority of India. तो ये टैग होता है। तो इस टैग के अनुसार, इस फसाई के अनुसार जो ट्रांस फैट होता है वो कितना हो सकता है खाद्य पदार्थों में? पाँच परसेंट हो सकता है। लेकिन अब इसको घटाकर कितना किया जाएगा दोस्तों? दो परसेंट दो हज़ार बाईस तक किया जाएगा। तो 2022 तक का ही मैंने यहाँ पर पूछा है, और वैसे 2021 तक तीन परसेंट करने की बात कह रहे हैं, फिर दो परसेंट पर लाएंगे इसको। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बारे में थोड़ा डिटेल से हम देख लेते हैं। भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकार यानी FSSAI, food safety food safety standard authority of India वर्ष 2022 तक खाद्य सामग्रियों में ट्रांस फैट की मात्रा को कम कर दो प्रतिशत तक सीमित करने के लिए जल्द ही विनियमन लाएगा। मौजूदा समय में फसाई की वसा और तेलों में ट्रांस वसा सामग्री कितना परसेंट है? पाँच परसेंट है। ये आपको ध्यान रखना है, पाँच परसेंट है। इसके बाद 2021 तक ट्रांस वसा की सीमा तीन प्रतिशत करने और 2022 तक दो प्रतिशत करने की प्रक्रिया के लिए अधिसूचना अभी जारी की गई है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, 2021 तक तो दो तीन परसेंट करेंगे, फिर 2022 तक दो परसेंट कर दिया जाएगा, जिससे क्या हार्ट अटैक है, हाई ब्लड प्रेशर है, ये समस्याएं कम देखने को मिलेंगी, शुगर की समस्या है, ये सारी चीज़ें। Next question number eight, question number eight, निम्नलिखित में से किस देश में खुदाई के दौरान 300 मीटर नीचे अड़तीस सौ साल 3800 वर्ष पुरानी किराट देवी की मूर्ति मिली है? तो दोस्तों किराट देवी की मूर्ति कहाँ पर मिली है? ये अड़तीस सौ साल पुरानी है और 300 मीटर खुदाई के बाद मिली है। तो ये किराट देवी की मूर्ति नेपाल में मिली है। आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। थोड़ा इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो नेपाल के धुली खेल में कौन सी जगह पर मिली है दोस्तों? धुली खेल में करीब अड़तीस सौ साल पुरानी किराट देवी की मूर्तियों के मिलने से पुरातत्वविद और विरासत को सहेजने वाले लोग उत्साहित हैं। इन मूर्तियों को ज़मीन से करीब 300 मीटर नीचे पाया गया। बताया जा रहा है कि ये मूर्ति नेपाल की सबसे पुरानी मूर्तियों में से एक है। Question number eight nine, question number nine, केंद्र की तरफ से निर्यात सुविधाओं पर आधारित रैंकिंग में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? दोस्तों जो एक्सपोर्ट करते हैं, जो राज्य एक्सपोर्ट करते हैं तो केंद्र की तरफ से रैंक जारी की जाती है। नीति आयोग की तरफ से क्या जारी की जाती है? रैंक। तो इस रैंक में टॉप पर कौन सा राज्य रहा है? इसमें टॉप पर रहा है गुजरात। यानी एक्सपोर्ट सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट की सुविधाएँ कहाँ पर हैं? गुजरात में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो गए, हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं नीति आयोग की जारी रिपोर्ट के मुताबिक आयोग के निर्यात तत्परता सूचकांक 2020 में गुजरात शीर्ष पर है, जबकि महाराष्ट्र सेकंड पर, तमिलनाडु थर्ड पर है। रिपोर्ट के मुताबिक शीर्ष टेन स्थानों में आठ तटीय राज्यों में छः जगह बनाने में कामयाब रहे हैं। तो दोस्तों, टोटल टॉप टेन में से छः तटीय राज्य रहे हैं। इस सूचकांक से पता चलता है कि किस राज्य में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए कितनी सुविधाएँ उपलब्ध हैं। इससे ये पता लग जाता है कि कहाँ पर एक्सपोर्ट के लिए फैसिलिटी अधिक अवेलेबल है और भूमि से घिरे हुए राज्यों में राजस्थान टॉप पर रहा है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यदि राजस्थान का एग्ज़ाम दे रहे हो तो ये भी पूछा जा सकता है। भूमि से घिरे हुए राज्यों में राजस्थान का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा है, जिसके बाद तेलंगाना फिर हरियाणा रहा है भूमि से घिरे हुए राज्यों में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में किस बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला किया है? तो दोस्तों, किसानों की जो साख है उसका आकलन करने के लिए आईसीआईसीआई बैंक ने क्या किया है? सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का निर्णय लिया है। ये आपको ध्यान रखना है। आईसीआईसीआई बैंक की बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। तो देखिए, आईसीआईसीआई बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला किया है। आईसीआईसीआई बैंक देश का पहला ऐसा बैंक बनने जा रहा है जो किसानों के क्रेडिट असेसमेंट के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करेगा। इससे बैंक किसानों के लोन आवेदन के बारे में सैटेलाइट के जरिए उनकी साख जानकर तुरंत निर्णय कर सकेगा। तो दोस्तों, इसके बारे में उनकी साख को जान करके तुरंत निर्णय बैंक कर सकता है कि भाई किसको लोन देना चाहिए, किसको नहीं देना चाहिए। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में किस देश ने एक समारोह के दौरान पाकिस्तानी नौसेना के लिए निर्मित एक उन्नत नौसैनिक युद्धपोत लॉन्च किया है? तो दोस्तों, पाकिस्तानी सेना के लिए तो युद्धपोत कोई लॉन्च करेगा तो कौन कर सकता है? ऐसा तो चाइना ही कर सकता है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर चाइना हो जाएगा, पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। अच्छा, बात करते हैं दोस्तों पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान के अभी पीएम कौन है दोस्तों? इमरान खान। ठीक है, लेकिन यहाँ के प्रथम पीएम आपको ध्यान रखना है, यहाँ के पहले पीएम कौन थे?
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा देश लगभग दस लाख रोहिंग्याओं को भाषण चार द्वीप पर स्थानांतरित करने की योजना बना रहा है? तो दोस्तों भाषण चार द्वीप पर बसाने की, स्थानांतरित करने की योजना कौन सा देश बना रहा है? बांग्लादेश। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए आपको यहाँ से थोड़ा सा ध्यान रखना है, बांग्लादेश सरकार रोहिंग्याओं को भाषण चार द्वीप पर नवनिर्मित सुविधा के लिए स्थानांतरित करने जा रही है। ये म्यांमार के शरणार्थी समुदाय के लिए रहने के एक बेहतर स्थान प्रदान करने के लिए किया जा रहा है। भाषण चार द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। ये बांग्लादेश तट से सैंतीस मील दूरी पर है। ठीक है, तो रोहिंग्या क्या म्यांमार से आ गए थे रोहिंग्या मुसलमान, तो उनके लिए बांग्लादेश भाषण चार द्वीप पर उनके रहने के लिए व्यवस्था कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से किस देश के साथ भारत ने राष्ट्रीय समन्वय समिति की पहली बैठक की सह अध्यक्षता की है? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भाई भारत ने राष्ट्रीय समन्वय समिति की पहली बैठक की सह अध्यक्षता किसके साथ की है? आपका यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा डी, उज्बेकिस्तान के साथ ये किया है। ठीक है, तो दोस्तों आज हमने थर्टीन क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं विद व्याख्या के साथ। तो बेहतरीन क्वेश्चन है, अच्छे से इनको तैयार कर लेना। और इस बार दिल्ली पुलिस पार ये नारा आप याद रखें, आपको फाइट करना है। वैसे UPSC, RAS, SSC, bank, railway सभी में ये काम आने वाली है। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को कंटिन्यू शेयर करते रहें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।